हेलो दोस्तो स्वागत है भकत कोमिजने के सनके एक और नए वीडियो में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अगर आप चारकन आई टी आई एडमिशन दोजर चोबिस के लिए जो है फॉर्म को फिलप करना चाहते हैं तो यह वीडियो सिर्फ और सिर्फ करते हैं और step by step form फिलप करना शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको जो है गूगल पर आना होगा और गूगल पर लिखना होगा जहारकन आई टी आई तो जैसे आप जहारकन आई टी लिग के सर्च करेंगे ना तो आपको जो है सबसे पहले एक official website का link मिलेगा आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो आप जो है इस official website पर आ जाएंगे जिसका link होगा iti.jharkan.gov.in ठीक है और जैसे दोस्तों आप इस वाले website पर आएंगे आपको सबसे पहले एक important notice देखने को मिलेगा कि अगर आप जो है iti admission लेना चाहते हैं 2024-2026 session में तो आपको जो है क्या-क्य document के need होगी यहाँ पर दोस्तों सब कुछ यहाँ पर दिया गया है ठीक है तो इसको आप लोग कार्ट दीजेगा इसके बाद आप यह जो corner देख पा रहे हो ना admission का एक नया option है इस पर क्लिक करेंगे ना तो आप जो है online form फिलप का जो website है उस पर आ जाएंगे आने का बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं event and tentative dates जी यहाँ पर सब date दिया गया है कि आप जो है किस date से लेके किस date तक form भर पाएंगे किस date को जो है आप लोग का list निकाला जाएगा और आप लोग का counseling कब होगा सब कुछ दिया गया है ठीक है और दोस्तों यहाँ पर login और यहाँ पर register का एक option दिख रहा होगा आपको right side में तो आपको सबसे पहले जो है register new applicant का option है इस पर आप click करेंगे तो आप जो है registration वाली page पर आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर दिखेंगे applicant registration आपको apply year दिख जाएगा means registration year दिख जाएगा इसमें आपको सबसे पहले तो आपको अपना नाम यहाँ पर enter करने होगे जो कि 10th board certificate के according होना चीए ठीक है तो इसमें आपको जो है अपना नाम यहाँ पर फिलब करना होगा ठीक है मैं यहाँ पर example कुछ भी फिलब कर रहा हूं बड़ दोस्तों आपको जो है नाम फिलब करना होगा बड़ दोस्तों आपको Mr. Mrs. यह सब करेंगे सबसे पहले year चुनेंगे year चुनने के बाद दोस्तों month चुनेंगे month चुनने के बाद दोस्तों आप लोग जो है date चुनेंगे तो इस परकात दोस्तों आप लोग जो है date of birth को set करेंगे ठीक है इसके बाद दोस्तों आपको जो है email id यहाँ पर email id फिलब करना होगा और दोस्तों यहाँ पर जो है अपना mobile number फिलप करना होगा, इसके बाद दोस्तों sent mobile OTP पर क्लिक करना होगा, तो जैसे ही दोस्तों आप लोग जो है OTP send करेंगे आपको यहाँ पर आ जाएगा कि mobile OTP send successfully, तो आपको OK पर क्लिक करना होगा, अभी आपको यह जो mobile number OTP का option है, इस OTP को फिलफ करने के बाद verify mobile OTP पर क्लिक करना होगा, अभी दोस्तों आपका जो OTP है वो successful verified हो जाएगा, अभी OK पर क्लिक करेंगे, अभी दोस्तों नीचे आपको जो है एक password यहाँ पर बना लेने होगा, ठीक है, password कैसा बनाएंगे मैं वो भी आपनों को जो है बता देना च कर सकते हैं, इसके बाद 123 यहाँ पर 321 कोई साभी नंबर आप इसी format में जो है password को रखेंगे, password को यहाँ पर fill up करेंगे, password को फिलफ करने के बाद दोस्तों फिर से आप यहाँ पर password को confirm करेंगे, ठीक है, इसके बाद register नाव पर क्लिक करेंगे, अभी दोस्तों आपको जो है एक यहाँ पर notice दिखेंगे कि आपका जो registration है दोस्तों वो successful हो चुका है, जो कि step 1 complete हो चुका है, इसमें आपको अपना application number दिख जाएगा, आपको अपना नाम दिख जाएगा, इसमें आपका email ID दिख जाएगा, ठीक है, अभी दोस्तों आपको यह जो नीची एक line दिख रह आप fill up करके login पर click करेंगे, अभी दोस्तों आप देखेंगे ना, आप successfully जो है login कर लेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पर application number दिख जाएगा, और academic year भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, अभी आपको अपना नाम, आपका पीता जी का नाम, आपका यहाँ पर mother's name आप आपका आधा number 12 डिजिट का होगा, उसको आप यहाँ पर fill up करेंगे, ठेक है, इसके बाद दोस्तों gender, आप male है, female है, वो आप चुनेंगे, इसके बाद नीचा आएगे ना, दोस्तों यह जो residential status है ना, आप इसमें देखिए, permanent resident of जारकन, या फिर local resident of जारकन, आप इसमें आ आप अपने according चुन लिजेगा, primitive tribe में आप yes no है, आप अपने according चुन लिजेगा, इसके बाद दिखिए, एक serviceman का option है, अगर आप एक serviceman है, तो yes no, आप अपने according कर लिजेगा, person with disability, अगर आप लोग जो है, विकलांग candidate है, तो yes no, आप अपने according कर लिजेगा, ठेक है, इसक पास के लिए apply करना है, तो उसको आप यहाँ पे choose करेंगे, इसके बाद minority, sorry, इंडिये, आपका जो nationality होगा, आप इंडियन होगे, तो इंडियन अधर होगे, तो अधर ठीक है, इसके बाद नीचे आइगे ना दोस्तों, तो आपको जो है, यहाँ पे present address, और यहाँ पे जो तो इसमें दोस्तों आपको जो है complete address देने होंगे, तो दोस्तों आप लोग complete address कैसे लिखेंगे, सबसे पहले देखिए, village लिख देंगे, post office लिख देंगे, police station इस परकार लिख देंगे, ठीक है, इसके बाद आप अपना state चुनेंगे, district चुनेंगे, और block चुनेंगे, ठीक यहाँ पर copy paste हो जाएगा, ठीक है, address fill up करने के बाद दोस्तों आपको जो है, education details यहाँ पर fill up करने होंगे, ठीक है, तो मैं यहाँ पर दोस्तों 10th चूज किया हूँ, इसलिए 10th ही यहाँ पर option आया है, और अगर आप लोग 8th class चूज करते हैं, तो 8th class का details आपको यहाँ पर देने होंगे, तो ठीक है, देखिए, सबसे पहले आपको जो है, board का चायन करना होगा, कि आप जेग board से 10th pass किये हैं, या फिर CVSEC किये हैं, या फिर ICSEC किये हैं, या फिर दोस्तों अधर से किये हैं, तो आप इसको चून लेजिएगा, इसके बाद दोस्तों आपको जो है, अपने school का नाम यहाँ पर fill up करना होगा, ठीक है, आप अपने mark sheet में देख लिजेगा, school में जैसा नाम लिखा हुआ है, वो ऐसे ही इसमें लिखिएगा, इसके बाद दोस्तों उस school का address आपको यहाँ पर देने होंगे, ठीक है, मैं यहाँ पर कुछ भी भर रहा हूं दोस्त क्या रहेगा, मिंस आपका जो 10th pass है ना दोस्तों वो marks के basis पे है या फिर grade के basis पे है, वो आप अपने recording चून लिजेगा, इसके बाद दोस्तों आपको जो है grade देने होंगे, तो यानि इसमें जो आप लोग का अब देख सकता है, total marks आप यहाँ पर दे दिया है, तो यहाँ पर जितने लाए होंगे, और 10 marks, यहाँ पर जितने लिख देंगे न, percentage जो है, automatic बन जाएगा, अब देख सकते है, percentage जो है, automatically बन गया है, अभी दोस्तों आपको जो है marks यहाँ पर upload करने होंगे, जो की PDF फाइल होना चाहिए, वो भी 200 KV के अंदर होना चाहिए, तो मैं इसको upload कर देता हूँ, इसके बाद दोस्तो 7 next में click करेंगे, अभी next step में दोस्तों आपको जो है photo and signature upload करने होंगे, ठेक है, तो photo and signature upload करने होंगे, आपका जो photo होगा न, दोस्तों उसका जो size होगा, 15 KV से लेके 20 KV तक होना चाहिए, और दोस्तों इसका जो background होगा न, वो white या फि ठेक है, इसके बाद signature में आएंगे न, तो signature आपको 10 के भी से लेके 30 के भी तक यहाँ पर डालने होंगे और upload करने होंगे, तो choose file पर click करेंगे, और जो है photo को यहाँ पर upload करेंगे, इसमें दोस्तों आप जो photo upload करेंगे न, उसके बाद upload photo पर click करना होगा, नहीं तो दोस्तों आपको जो है न, सब details दिखाए जाएंगे, जो भी details आप भरे होंगे, नीचे आएंगे, यह जो final submit है, इस पर click करेंगे, यह जो छोटा सा एक डबबा दिख रहा होगा, इस पर click करके final submit पर click करेंगे, अभी दोस्तों आप क्या करेंगे, आपको जो है, सब कुछ दिखाए जाएंगे, आप इसको print out करके रख लिजेगा, ठेक्या, तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जाने न, कि आप जो है, ITI, admission, 2024, 25, 26 के लिए, जो है, form को कैसे भरेंगे, step by step में इस वीडियो में आपनों को जो है complete बता चुगा हूँ, तो अगर यह वीडियो आपनों को अ